दोस्तों, पश्चिम बंगाल में हुई घटना को देखकर, खूनी तांडव को देखकर, जिस भी व्यक्ति ने उन वीडियोस फोटोज को देखा उसकी आंखें फटी की फटी रह गई कि आखिर Mamata Banerjee के इस मुख्यमंत्री रहते हुए ये कैसा गुंडा राज पश्चिम बंगाल में चल रहा है। और लोगों के मन में सवाल खड़े हो गए कि जो लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पर यह आरोप लगाते हैं कि उनके रहते हुए भारत में लोकतंत्र खतरे में है, ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया। लेकिन पश्चिम बंगाल में Mamata Banerjee के रहते हुए लोकतंत्र जरूर खतरे में दिखाई पड़ रहा है। लगातार जनता सवाल उठा रही है, सवाल Mamata Banerjee से पूछ रही है कि क्या अब Mamata Banerjee इस्तीफा देंगी। नमस्कार दोस्तों, Think Tank पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लगातार दोस्तों पश्चिम बंगाल में हुए खूनी तांडव को देखकर लोगों के मन में तमाम सवाल इकट्ठे हो गए, खड़े हो गए और लाजमी है क्योंकि जिस तरह की राजनीति हमारे देश में देखने के लिए मिल रही है, लगातार कोई नेता अच्छा काम कर रहा है, वो अच्छा काम करता हुआ नेता विपक्षी दलों को हजम नहीं हो रहा है, जिसके लिए पूरा विपक्षी दल एकजुट होकर पूरी कोशिश कर रहा है कि कैसे उस व्यक्ति को कुर्सी से हटाया जाए। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रही हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की। लगातार पूरा विपक्षी दल ये एकजुट होकर कोशिश करने में लगा है कि कैसे भी प्रधानमंत्री की कुर्सी से नरेंद्र Modi को हटा दिया जाए। लेकिन Mamata Banerjee के राज में पश्चिम बंगाल में क्या कुछ चल रहा है ये किसी भी विपक्षी को दिखाई नहीं दे रहा है। जो Rahul Gandhi विदेश में जाकर ये कहकर आए थे कि भाई प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जब से भारत में आए हैं, तब से जब से वो प्रधानमंत्री बने हैं तब से भारत में लोकतंत्र खतरे में है। विदेशों को इनवाइट करके आ गए कि आइए हमारे देश के मामलों में हस्तक्षेप कीजिए। इसके अलावा हमने आम आदमी पार्टी के भी एक नेता को देखा था जिसने साफ तौर पर यह कह दिया था कि भाई साल 2024 में अगर नरेंद्र Modi की जीत हुई तो वो कानून में संशोधन करके ऐसा कानून पारित कर देंगे जिसके बाद वो जब तक हैं तब तक चुनाव ही नहीं हो पाएगा। यानी कि सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को लोकतंत्र के लिए खतरा बताया था, संविधान के लिए खतरा बताया था। तो अब वो लोग कहाँ हैं जो Mamata Banerjee की मुख्यमंत्री रहते हुए पश्चिम बंगाल में हो रही हिंसा को नजरअंदाज कर रहे हैं? अब वो कहाँ हैं जो छोटी छोटी बात पर BJP पर तंज कसते हैं? अब वो कहाँ हैं जो Mamata Banerjee के प्रदेश में हुए, राज्य में हुए इतनी बड़ी हिंसा को, इतने बड़े नरसंहार पर कुछ नहीं बोल रहे हैं?
ना तो Rahul Gandhi का कोई बयान आया है, ना ही अखिलेश यादव का आया है, ना ही प्रियंका गांधी का आया है। ये लोग लगातार Modi के नाम पर विरोध करने के लिए सीधे और सटीक सवालों के साथ, ऐसे ऐसे सवालों के साथ उपस्थित हो जाते हैं जिनका न सर होता है न पैर होता है, झूठी झूठी बातें फैलाते रहते हैं। लेकिन यहां पर इतने बड़े नरसंहार पर इन्होंने Mamata Banerjee से कोई सवाल नहीं किए। खैर, यहां पर उपस्थिति तो दर्ज करानी है, इसलिए सीधे तौर पर Rahul Gandhi सामने नहीं आए, जो हर छोटी छोटी बात पर Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी वाड्रा ट्वीट करती हैं। उन्होंने छोड़ दिया अधीर रंजन चौधरी को, जिनका बयान सामने आया, जिन्होंने ट्वीट किया कि भाई ये जो पूरा तांडव हुआ है, खूनी तांडव पश्चिम बंगाल में हुआ है, वो टीएमसी यानी कि Mamata Banerjee और BJP यानी कि Modi जी, यानी कि सीधे तौर पर इन्होंने कहा है Mamata Banerjee और Modi जी की मिली भगत से ये पूरा कांड हुआ है। यहां पर Modi ने Mamata Banerjee को इतनी छूट दे रखी है कि यहां पर वो पूरी गुंडागर्दी चला सके। भाई देखिए, उपस्थिति तो इन्हें दर्ज करानी ही है। अब यहां पर अधीर रंजन चौधरी ने ये जो बात कही है, क्योंकि भाई Congress से आते हैं तो Congress के ही बोल बोलेंगे, सीधे सीधे Modi पर सवाल उठे हैं और Mamata Banerjee को भी साथ में लिया है, ये अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों, अब जो अधीर रंजन चौधरी Mamata Banerjee के बारे में ये कह रहे हैं, क्या वो ये दावा कर सकते हैं कि अगली विपक्षी दलों की मीटिंग में Mamata Banerjee को ना बुलाया जाए? दरअसल दोस्तों, ये इन लोगों की स्ट्रेटेजी है कि भाई प्रदेश में कुछ भी हुआ, एक दूसरे पर सवाल उठाओ, एक दूसरे पर तंज कसो और उसके बाद छुट्टी कर लो, तुम्हारा मामला रफा दफा हो जाएगा। दोस्तों, अभी अभी उत्तर प्रदेश में यहाँ पर चुनाव हुए हैं, वहां पर तो ऐसा मंजर देखने के लिए नहीं मिल रहा, लेकिन पश्चिम बंगाल में जो भयानक मंजर देखने के लिए मिला वो सभी ने देखा। पश्चिम बंगाल में सिर्फ यही चुनाव नहीं बल्कि कोई भी चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो, नगर निगम का चुनाव हो और अब तो पंचायत चुनाव, हर चुनाव में यही हिंसा देखने के लिए मिलती है। टीएमसी के गुंडे लगातार लोगों को मजबूर करते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं कि टीएमसी के खिलाफ वोट नहीं करना है। यहां पर इस तरह की चीजें की जाती है, क्योंकि यहां पर जो पूछताछ लोगों से की गई है उसमें साफ तौर पर जनता ने पत्रकारों को यह बताया है कि यहां पर जो टीएमसी है उसके खिलाफ वोट करने के लिए, वोट करने पर अगर कोई व्यक्ति सोचता भी है तो उसे डराया धमकाया जाता है। ये है यहां पर Mamata Banerjee की सरकार। अब यहां पर सवाल आता है, क्या Mamata Banerjee इस्तीफा देंगी? तो दोस्तों, वो इस्तीफा बिल्कुल नहीं देंगी, क्योंकि जो Mamata Banerjee प्रधानमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा रख रही हैं वो अभी मुख्यमंत्री रहते हुए इस्तीफा देंगी? ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। लेकिन सवाल यही आते हैं कि जब वो एक राज्य पश्चिम बंगाल को नहीं संभाल पा रही हैं, वहां का लॉ एंड ऑर्डर देखिए किस तरह दंगे भड़कते हैं, किस तरह यहाँ पर रोहिंग्याओं को जो बांग्लादेश के घुसपैठिए हैं उनको बसाया गया है, उन्हें पूरे डिपार्टमेंट में घुसाया गया है, जिसकी वजह से अब जो ये लोग हैं टीएमसी के कार्यकर्ता की तरह काम कर रहे हैं, यहाँ पर इस तरह दंगेबाजी हो रही है। तो यहाँ पर दोस्तों ये बिल्कुल भी इस्तीफा नहीं देंगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो ये सारी चीजें हो रही हैं वो सारी चीजें एक खतरनाक मंजर है, क्योंकि देखिए यहाँ पर पश्चिम बंगाल बॉर्डर लगता है बांग्लादेश का, और बॉर्डर पर ऐसी चीजें होना देश के लिए खतरा साबित हो सकता है। इसीलिए यहाँ पर जल्द से जल्द राज्य जो केंद्र सरकार है उसको कार्यवाही करनी चाहिए और इस मामले का सख्ती से संज्ञान लेना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.